Hello friends, welcome back to my channel दोस्तों, मार्केट से बहुत सारे महंगे महंगे क्रीम लाते हैं कॉस्मेटिक लाते हैं, सीरम लाते हैं ये सोचके कि हमारे स्किन को बहुत ही ज़्यादा खुबसूरत कर देगा निखारेगा, हमारे स्किन को गोरा करेगा, दाग धबे दूर करेगा दोस्तों, इसमें इतने केमिकल होते हैं, ये हमारे स्किन प्रॉब्लम को और भी बढ़ा देते हैं और हमारे स्किन को बूरा कर देते हैं मैं आपको आज एक ऐसी रेमिडी बताऊंगी, जो आप घर पर आसानी से बना कर अपने स्किन को बहुत ही ज़ादा खुपसूरत कर सकते हैं अपने स्किन को निखार सकते हैं दूद' से भी ज़़ा गोरा कर सकते इस रेमिडी को तेयार करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पे एक पा alguémड़र बनाना है इस powder को बटाने के लिए दोस्तों आपको यह skin whitening powder है इसे तयार करने के लिए आपको क्या करना है कि आपको बढबर मातरा में rice और मसूर की जो डाल होती है ना उन दोनों को लेना है जो rice होता दोस्तो, skin whitening के लिए बहुत अच्छा होता है, यह anti-aging होता है, हमारी skin को जवान करता है और हमारी skin को अंदर से निखारता है मसूर की जो दाल होती है दोस्तो, यह हमारी skin में brightening effect लाता है, अगर आप अपने skin को अंदर से गोरा करना चाहते है, निखारना चाहते है नैच्रल तरीके से, तो अपके लिए बहुत ही helpful होने वाला है इन दोनों का powder बनाना है दोस्तो और एक खाली बॉल में एक चमच ले दीजिए, बागी जो बचा हुआ उसको आप स्टोर कर सकते हैं उसके बाद आपको यहाँ पे लगबग एक चमच ऐलो वेरा का जेल लेना है दोस्तो अलो वेरा के बाद दोस्तो हम यहाँ पे ले रहे हैं coconut oil याने की नारियल के तेल की 5 से 6 बुंद एक बहुत अच्छा deep cleanser होता है जिसे हमारी skin जो है वो अंदर से साफ होती है, मुलायम और soft होती है दोस्तो आप उसे एक request है कि अगर आप इसी तरह की वीडियो और चाहते हैं तो मुझे आपके motivation की बहुत जरूरत है आप प्लीज इस वीडियो को लाइक और comment जरूर कीजेगा ताकि आगे मैं इस तरह के वीडियो लाते रहूं अब अच्छे से यह mix हो गया है, हम यहाँ पे लेंगे दोस्तो half lemon यानि की आधा नीबू का रस्त, नीबू का रस्त हमारे skin को टोन करने के साथ हमारे skin को निखारने के लिए बहुत अच्छा होता है तो इस तरह से दोस्तो अच्छे से mix होने के बाद आपको अपने पूरे चहरे पे, गरतन पे, हाथ, पेर पे अच्छी तरह से scrub करते हो लगाना है ताकि जो dead skin cell है वो भी पूरी तरह से निकल जाए, 20 मिट के बाद आप इसको clean कर लीजिए, फर्स बार से ही आपको बहुत अच्छे result मिलेंगे दोस्तों तो एक बार जरूर ट्रै करके देखिएगा thank you